Hello friends, welcome to back my channel. आज मैं आपको एक मिट्टी, एक मिक्स दिखाऊंगी जो किसी भी प्लांट के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है beginners के लिए। तो इसके लिए मैं पहले ये ग्लव्स पहन लेती हूँ, क्योंकि आप जब भी मिट्टी बना, बनाएंगे, मिट्टी की कोई भी काम करेंगे तो ग्लव्स पहनना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये है नॉर्मल गार्डन सॉइल। इसकी, ये नॉर्मल गार्डन सॉइल को आप थोड़ा सा धूप में रख दो, थोड़ा सा धूप में रख दो और इसकी जो, इसकी जो गांठें हैं, जो मिट्टी की गांठ बन गए हैं, उसको तोड़ दो। पूरा इसको एकदम ड्राई करके एकदम डस्ट कर लो। तो हाथ से ही कर सकते हो आप। ये थोड़ा फूल जो पत्तियां होती है वो सूख गया है, वो रहने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आप रहने दे सकते हो। तो आज मैं बनाऊंगी एक नॉर्मल जो प्लांट के लिए, सभी प्लांट के लिए जो नॉर्मल potting mix होता है वो किसी भी प्लांट के लिए आप ये यूज़ कर सकते हो। ऑलमोस्ट सब प्लांट पे चला जाता है ये। तो ये है मेरे पास एक्शेल्स। ये मैं धूप में अच्छे से धो के इसको धूप में सुखा लिया हूँ। ये आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। ये इसमें बहुत ही एक अच्छा एक ये होता है। और ये है वर्मी कंपोस्ट, ये आप ख़रीद लीजिए। वर्मी कंपोस्ट आपको आ, किसी भी प्लांट की शॉप में मिल जाएगी। वर्मी कंपोस्ट आप घर पे बना भी सकते हैं, लेकिन आप अगर घर से, घर पे नहीं बना पाए तो बाहर से ख़रीद लीजिए। तो वर्मी कंपोस्ट हम मिलाएंगे। वर्मी कंपोस्ट आप ट्वेंटी टू फोर्टी रुपीज़ के अंदर ये पर केजी मिल जाता है। ये डिपेंड करते हैं किस जगह पे। और मुझे बजरी मिलाना है, बजरी मतलब सैंड, जो कंस्ट्रक्शन के काम पे आते हैं वो सैंड ये मिलाना है हम लोगों को। तो ये सैंड मैं ले आई हूँ, तो इसको भी मिलाना है। तो हम लोग vermi compost, normal garden soil और सैंड हम एक साथ मिलाएंगे। अच्छे से इसको मिला देना है और मेरा बहुत सारा मिट्टी हम लोगों का तैयार हो सकता है। इस तरह मिट्टी तैयार करके आप किसी भी जगह पे रख भी सकते हैं और जब जब आपको चाहिए होगा तब आप उसको पॉट में डाल सकते हो। तो सैंड की मात्रा आप देख के मिलाइए, सैंड की मात्रा आपको समझ के मिलाना होगा। अगर थोड़ा मिट्टी आपको लगे कि इसमें पानी बैठेगा तो ज़्यादा बजरी मिलाइए, ज़्यादा सैंड मिलाइए। और अगर आपको लगे कि नहीं ये ठीक है, वो आपकी आपको आपकी चॉइस में करना होगा। तो ये मेरा पॉटिंग ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। ये बहुत ही सिंपल मेथड है, आप कोई भी प्लांट के लिए ये यूज़ कर सकते हो और इसको बना सकते हो। इसमें जो भी ईंट कंकड़ जो है वो हटा लीजिए और एक अच्छे से इसको पॉट में डाल दीजिए। तो ये मैं पॉट बनाई थी बॉटल कट करके, इसकी भी वीडियो है, आप देख सकते हो, चेक कर सकते हो मेरे चैनल पे। तो पहले एक पहले एक चीज़ दे दे रही हूँ मैं, जो एक जो एक ब्रिक है ब्रिक है, ब्रिक के टुकड़े दे रही हूँ, क्योंकि नीचे होल है और इसमें अच्छे से मिट्टी मैंने फिल कर लिया है। मेरे पास और भी कुछ पॉट है, सबसे मैं, सब में मैं यही रेडी कर लूँगी। तो आप ये बनाइए आपके घर पे बहुत इजीली।